अभी आप मेरे पीछे देख पा रहे होंगे बहुत सारे यहाँ पे इस समय दिए हैं। आप भी सोचोगे इस समय मैं कहाँ पे आ गया हूँ। तो दोस्तों मैं बता दूँ इस समय मैं आ चुका हूँ Prayagraj के Baluaghat में और आज है एकादशी का दिन, अर्थात आज है तुलसी विवाह। और साथ ही साथ आज के दिन Baluaghat में एकदम दीपों को यहाँ पे जो सीढ़ियाँ हैं उसे पूरे दीपों को सजा दिया जाता है और साथ ही साथ यहाँ बहुत सारी रंगोली सब बनाई जाती है। और इसके साथ जब शाम को होता है तो यहाँ पे बहुत ही धूमधाम से और बहुत ही भव्यता के साथ यहाँ पे यमुना मैया की आरती होती है। उसके बाद होता है यहाँ पे आतिशबाजी का प्रोग्राम। और अभी हम खड़े हैं Baluaghat में और अभी देख सकते हैं यहाँ जितनी भी सीढ़ियाँ हैं सबको एकदम दीप से एकदम अच्छे से सजाया जा रहा है। और देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी कार्यकर्ता हैं और जितने लोग यहाँ पे आए हैं वो सब लोग यहाँ पे रंगोली बना रहे हैं। और ये बगल में देख सकते हैं पूरा ये है Baluaghat. और आज यहाँ पे तुलसी विवाह भी हो रहा है। चल के अब आपको सब दिखलाते हैं। शुरुआत करते हैं आपको दीप उत्सव से, दीप लगाते हुए से। और भाई लोग अगर आपको लगता है आपने इसे मिस कर दिया तो मैं बता दूं 25 तारीख, 26 तारीख और 27 तारीख को Baluaghat में तीनों दिन यहाँ पे धूमधाम से दीप दिवाली मनाई जाएगी। तो अगर आप नहीं आ सके आज के दिन तो कोई बात नहीं, आप 25 तारीख, 26 तारीख और 27 तारीख को आप Baluaghat में आ सकते हैं। वहाँ बहुत ही धूमधाम से देव दीपावली मनाई जाएगी और साथ ही साथ संगम में बहुत ही खूबसूरत देव दीपावली मनाई जाएगी। वहाँ पे 3 लाख दिए एक साथ जलाए जाएंगे और उसके बाद बहुत ही ज़बरदस्त दिल्ली की टीम आई है, वो आतिशबाजी करेगी। तो आप लोग यहाँ ज़रूर आइएगा संगम के किनारे 26 तारीख को। और Kartik Mela 2023 दिवाली के अगले दिन यानी 13 नवंबर से शुरू हो चुका है परिवा वाले दिन से, और 27 तारीख तक Kartik Ka Mela चलेगा। और देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है कार्तिक महोत्सव 2023, यानी ये कार्तिक महोत्सव के लिए यहाँ पे पूरा जो बनाया जा रहा, यहाँ पे एक से बढ़कर एक खूबसूरत रंगोली बनाई जा रही है। और साथ ही साथ आप देख सकते हैं कितना ही ज़बरदस्त, और बगल में खाटू श्याम बाबा की वहाँ पे रंगोली बनाई जा रही है। और आज है खाटू श्याम बाबा का बर्थडे भी। और देख सकते हैं कितने ज़्यादा यहाँ पे लोग आए हैं, हर कोई यहाँ पे दीप जलाना चाहता है। और देख सकते हैं कितना ही ज़बरदस्त और कितना ही खूबसूरत ये नज़ारा है। दोस्तों देख सकते हैं पूरा Baluaghat में एकदम अच्छे से यहाँ पे दीप लगाए जा चुके हैं। सब में अब दीपक जलाने के लिए सब में रुई लगाई जा चुकी है। और उसके बाद जितने भी यहाँ पे लोग आए हैं अब सब इसमें तेल डाल रहे हैं ताकि अब जल्दी से जल्दी 6 बजे का वक्त में इसे जलाना है। और देख सकते हैं जितने लोग भी यहाँ पे आए हैं सब लोग अब दीपक में तेल डाल रहे हैं। और भाई लोग आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त तरीके से पूरा घाट सजाया गया, एकदम Prayagraj की भाषा में बोले, लोकल भाषा में तो एकदम भौकाली। और आपको चल के आप दिखलाते हैं बहुत ही ज़बरदस्त रंगोली। और दोस्तों आज है खाटू श्याम बाबा का बर्थडे भी और देख सकते हैं उसी उपलक्ष्य में कितनी ही ज़बरदस्त, कितनी ही खूबसूरत यहाँ पे खाटू श्याम बाबा की यहाँ रंगोली बनाई गई है। और साथ साथ आप लोग भी दर्शन कर लें खाटू श्याम बाबा का और एक बार बर्थडे विश करें खाटू श्याम बाबा को।
भी आज दिनांक 23 नवंबर 2023 देवोत्थान एकादशी के उपलक्ष्य में विगत मां यमुना जी की भव्य संध्या, महाआरती, रंगोली, आतिशबाजी एवं भजन संध्या।
तो 6:30 बजे का वक्त हो चुका है और हमारे पीछे देख सकते हैं हम सारे दिए प्रज्वलित होने लगे हैं और हमारे दो छोटे छोटे फैन मिल चुके हैं जबरदस्त है। और ये लोग भी जा रहे हैं अब दीप जलाने और चल के अब आपको हम दीप जला दिखलाते हैं। और दोस्तों देख सकते हैं इस समय कितनी ज़्यादा इस समय भीड़ है Baluaghat में और चारों तरफ आप देख सकते हैं कितना ही ज़बरदस्त यहाँ नज़ारा है। हर कोई यहाँ पे बस दीप जलाना चाहता है, दीप प्रज्वलित करना चाहता है। और देख सकते हैं बीच में हमारे खाटू श्याम बाबा हैं और आज है खाटू श्याम बाबा का बर्थडे, जय खाटू श्याम बाबा। और देख सकते हैं कितनी ज़्यादा भीड़ है और जस्ट अब यहाँ पे शुरू होने वाली है आरती, यमुना मैया की भव्य आरती होगी और उसके बाद यहाँ पे बहुत ही धूमधाम से यहाँ पे आतिशबाजी होगी। और अभी आप देख सकते हैं दीप प्रज्वलित होने लगे हैं और देख सकते हैं कितना ही ज़्यादा यहाँ ज़बरदस्त नज़ारा आ रहा है। देख एकदम आपको अध्यात्म की ओर ले जाएगा। और कितनी ज़्यादा इस समय यहाँ पे भीड़ है। हर कोई यहाँ जितने दर्शक आए हैं, श्रद्धालु आए हैं, हर कोई यहाँ पे दीप प्रज्वलित करना चाहते हैं। और देख सकते हैं जैसे ये दीप जो जल रहे हैं लग रहे हैं पूरे एकदम सुनहरे कलर के और जैसे लग रहे हैं यहाँ कोई सोने की कोई चीज़ बना दी, कितना ज़बरदस्त यहाँ का नज़ारा है। और दोस्तों इसके बाद अब शुरू होने वाली एकदम भव्य यमुना मैया की आरती शुरू होने वाली है और आरती होने के बाद यहाँ पे बहुत ही धूमधाम से यहाँ पे आतिशबाजी होगी। दोस्तों अब आप देख सकते हैं यहाँ पे जितने सारे दीप हैं वो सारे प्रज्वलित हो गए हैं और कितना ही ज़बरदस्त, कितना ही अतुलनीय नज़ारा है। और अगर आप इसे मिस करें तो विश्वास करें आप मिस नहीं करेंगे, क्योंकि 25 तारीख, 26 तारीख और 27 तारीख को फिर से Prayagraj में Baluaghat में देव दीपावली मनाई जाएगी। अगर
कपेत जम्बू फलचारु भक्षणम् उमासुतं शोक विनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वर पादुपङ्कजम्। नीलाम्बुजश्यामलकोमलाङ्गं सीता समारुतिकुमाम भागं।
आपने आपको दिखला दिया, दीप उत्सव दिखला दिया और आज है एकादशी का दिन और आपको चल के दिखलाते हैं तुलसी विवाह। आपको पता है एकादशी के दिन होता है तुलसी विवाह होता है, तुलसी जी का विवाह होता है शालिग्राम के साथ। और आप चल के आपको दिखलाते हैं दीपदान जो हमारे पीछे हो रहा है। आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरती के साथ यहाँ पे हो रहा है और आप लोग देख सकते हैं कितना ही ज़बरदस्त नज़ारा है। पूरा घाट को एकदम अच्छे सजा दिया गया है पूरा दीप से और आपको दिखलाते हैं दीपदान।
माखन मिश्री मैं राम को खिलाऊंगी मेरे सनम को। मैं आपको दिखला दिया पूरा Baluaghat में आज दीप उत्सव, दीप दान और इसके अलावा तुलसी विवाह, और पता नहीं क्यों आतिशबाजी नहीं हुई है। और अब चल के आपको दिखलाते हैं Kartik Mela के लिए दुकानें कैसी लगी होती है, और कल आके आपको दिखला देंगे पूरा Kartik Ka Mela में सुबह कितने बजे स्नान होता है। और बता दें Kartik Ka Mela ये चलेगा 27 तारीख तक, Kartik Ka Mela चलेगा, 27 तारीख बाद कार्तिक खत्म हो जाएगा।